स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल मैट्स वेयर पे मैं अमीत हाजीर हूँ आज फिड़े 3 में रिविजन बैच में जिसमें आज हम स्टार्ट करेंगे मैट्स के कुछ कोईशन्स जो बार बार पूछे जाते हैं बहुत बढ़िया ट्रिक के साथ इतने बढ़िया ट्रिक की आप विदिन सेकंड उसका आंसर फाइंड आउट कर पाएंगे फैस्ट कोईशन के साथ इस्टार्ट करते हैं जिसमें आपसे पूछा है 7 प्लस 2 रूट 10 का वर्गमूल क्या है मतलब इस पूरी संख्या का भी वर्गमूल करना है और उसकी क्या वैल्यू आएगी वो आपसे पूछी है तो ऐसे कोईशन को अगर करने जाएं तो बहुत डिफिकल्ट सा कोईशन लगने लगता है तो ऐसे कोईशन में मैं आपको एक ट्रिक समझाता हूँ इस दस के आपको फैक्टर करने है और फैक्टर करने के साथ साथ आपको जैसी यहां दो पंजे दस होता है एक इंटू दस भी दस होता है दस इंटू एक भी दस होता है ऐसे फैक्टर्स का पेर लेना है जो इस संख्या को बनाता हो जोड़ कर अगर यहां बीच में प्लस है तो ऐसा जो पेर है वो ये है दो और पांच तो इसका मतलब जो इसका वर्गमूल होने वाला है वो दो और पांच के साथ होने वाला है और बीच में प्लस है तो प्लस आएगा लेकिन ये दोनों value root में लिखी जाएगी अब आप इसको root 5 प्लस root 2 भी लिख सकते हैं या फिर root 2 प्लस root 5 भी लिख सकते हैं जैसा आप चाहें ये वैसे लिखा जाएगा फिर अगर option में ये दिया है तो ये आपका answer है ये दिया है तो ये answer है option पर depend करते है जब option में दिया होगा जो भी वो आपका answer हो जाएगा means दोनों वहाँ पर होने चाहिए 5 और 2 same question हमने लिया है अब जैसे यहाँ 15 है तो हमें पता है 3 पंजे 15 होता है 3 और 5 का sum जो होता है वो 8 भी होता है इसलिए हम 3 और 5 लेंगे 3 प्लस 5 और दोनों को root में लेंगे तो ये इस पूरे का वर्ग मूल होकर answer आएगा या फिर root 5 प्लस root 3 भी आप लिख सकते हैं ऐसे question में अब आप यहाँ देखे जो यहाँ यह value लिखी है ना इसका मतलब होता है cube root cube root का मतलब होता है कि हमें इसका घंमूल करना है घंमूल करने के लिए पहले आप इस संख्या को solve करेंगे इस संख्या को solve करने के बाद जो आएगा उसको आप लिखेंगे 125 की 4 में पहले multiply होगी और यह 12 प्लस होगा उपर वाला यह प्लस होता है 125 चो के 500 होता है और प्लस 12 करेंगे तो यह बन जाएगा 512 divided by 125 अब इस पूरे का cube root करना है cube root करने का मतलब ऐसी संख्या जिसको खुद से 3 बार multiply करके 512 आता हो वो होता है cube root तो ऐसी कौन सी संख्या है वो है 8 क्योंकि 8 अठे 64 अठे 512 होता है तो इस पूरे का cube root जो आने वाला है वो 8 है जबकि 125 5 ऐसी संख्या है जिसको खुद से 3 बार multiply करके 125 आता है इसका मतलब 125 का cube root 5 होने वाला है तो divide में 5 आएगा अब आपको exam में या तो 8 बटे 5 लिखा हुआ देगा या फिर इसको mixed fraction में भी दे सकता है वो क्या होता है कि हम 8 को जब 5 से divide करेंगे तो 5 एकम 5 और यहां जो आपका says बचेगा उसको यहां रखेंगे जिस से divide करते हैं वो हमें इसा divide में रहता है यहां 5 है तो 5 divide में ही रहेगा और जो says होता है उसको उपर लिखा जाता है और जितनी बार यह इसका table चला था उसको यहां लिखा जाता है तो 5 एकम 5 और 3 आठ बटे 5 यह बन जाता है जिस किसी को फिर भी कोई doubt आ रहा है तो comment box में लिख सकता है मैं definitely उसकी help कर दूँगा जो भी doubt है आप बेजज़क लिख सकते हैं 666 का square किया तो यह value मिल जाती है तो वो कह रहा है कि यह किसकी value होगी किसका square करके यह value आएगी आप एक बात देखें कि जैसे हम 1.2 का square करते हैं पहले हम 12 का square देखें तो 144 होता है लेकिन 1.2 का square करेंगे मतलब 1.2 को 1.2 से multiply कर देंगे तो एक अंक और एक अंक दो अंक टोटल हो जाते हैं तो मतलब दो अंकों के बाद दसमलोग आ जाएगा तो एक point 2 का square जब करेंगे तो 2 अंकों के बाद लिखना है लेकिन आएगा तो 144 ही तो 2 अंकों के बाद यहां आजाएगा तो इसका मतलब अगर एक अंक के बाद दसमलो है इधर से स्क्वायर करने के बाद वो दो अंकों पर आ जाती है तो इसका मतलब स्क्वायर करने के बाद प्राप्त की संख्या में अगर दो अंकों पर है तो ओरिजिनल संख्या में वो आधे पर होता है तो यहाँ जो हमें चाहिए यह है square हने के बाद तो square हने के बाद यहाँ चार अंको पर दसमलो है तो इसकी original संख्या बिना square के जो रही होगी उस पर दो अंको के बाद दसमलो आया होगा लेकिन 606 संख्या है तो पॉंट होने से कोई فरक नहीं पड़ेगा जैसे यहां 12 का square 144 है तो 1.2 का square भी 1.44 है जो कि यह संख्या और यह संख्या तो सेम ही है बस दसमलो का फरक आता है और वो क्या होता है कि आदे अंगों पे आ जाती है तो इसका मतलब है कि answer तो 676 ही आना है जैसे यह original value थी तो इसकी original value 676 ही आने वाली है लेकिन यहां चार अंकों के बाद दसमलो था तो original संख्या में दो अंकों के बाद दसमलो रहा होगा तो it means यह value 6.6 रही होगी तो हमने 6.6 का square किया होगा तो हमें यह value मिली होगी तो इसका square root चाहिए था तो 6.76 is our correct answer आज आप लोगों ने देखा कैसे हम इन questions को easily कर पाते हैं फिर भी किसी को कोई doubt है तो मुझे comment box में लिख सकता है मैं definitely उसकी help कर दूँगा और जो भी doubt है वो आप बेजिजग समझ सकते हैं कोई भी doubt आप मेरे को लिख सकते हैं मैं उसको आपको समझाने की भरपूर कोसिस करूँगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में new tricks and new questions के साथ thank you